Hello friends, we are going to start section 304B IPC. इसमें हम अब हमने कल सारे कंसेप्ट को समझ लिया, अब हम इस पे क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। ये जो क्वेश्चन है आपके सामने इस पीपीटी में, ये क्वेश्चन 2011 में दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो लॉ फैकल्टी के एग्जाम होते हैं उसमें ये पूछा जा चुका है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं कि क्वेश्चन कह क्या रहा है। तो इसमें क्वेश्चन जो आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, H and W was married on thirtieth January 2009। 2009 में उन लोगों की शादी हुई है एंड she मतलब W was not allowed by her husband to meet her parents as they had failed to give a car and rupees 50,000 at the time of wedding as agreed before the marriage. तो ये जो 50,000 का ये 50,000 रुपीज है, ये हुआ था शादी के टाइम पे कि भाई ये इतना देना है पैसा, लेकिन ये जो इनके पेरेंट्स हैं डब्ल्यू के, इन लो, ये लोग फुलफिल नहीं कर पाए, नहीं दे पाए। Parents gave rupees 20,000 in cash and gift worth rupees 15,000 in an effort to appease her husband on the occasion of the birth of her first son. मतलब इनका जब पहला बच्चा हुआ एच एंड डब्ल्यू का, इनके पेरेंट्स ने, डब्ल्यू के पेरेंट्स ने 20,000 कैश दिया और गिफ्ट दिया 15,000 तक का। फिर बाद में क्या हुआ कि W developed stomach ache. The doctors diagnosed that it was the appendix and she needed to be operated urgently. H did not take her to the hospital. W died after the appendix burst. What offenses, if any, can be H charged? इसमें हमें ये बताना है कि एच पे क्या-क्या, मतलब किस किस सेक्शंस में वो चार्ज किया जा सकता है अगर उसने कोई ऑफेंस किया है तो। तो सबसे पहले हमें सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं सेक्शन 304 के, 304B के, वो हमें समझने होंगे कि सारे इंग्रेडिएंट्स इसके हैं क्या। नेक्स्ट स्लाइड में हमने ये चार्ट बना रखा है जिसमें ये सारी चीजें समझ सकते हैं। इनका जो है, जो डब्लू है वो वुमेन है एग्जिस्टिंग मैरिज की। डब्लू जो है वो वुमेन है एग्जिस्टिंग मैरिज की। इनकी शादी जो हुई है एच एंड डब्ल्यू की, ये एग्जिस्टिंग वुमेन है, मतलब इन लोगों की शादी एग्जिस्ट करती है। तो ये वाला इंग्रेडिएंट फुलफिल करता है। Died within 7 years of marriage, ये भी फुलफिल करता है इंग्रेडिएंट। अब नेक्स्ट हमें ये करना है, चेक करना है कि डेथ वॉज अननेचुरल तो होमिसाइडल था या सुसाइडल था। इसमें सुसाइड तो उसने नहीं किया है, सुसाइड नहीं किया है, पर ये होमिसाइडल इसलिए माना जाएगा क्योंकि सेक्शन 304 बी क्या कहता है कि इट कोर्ट शैल डीम्ड, मतलब कोर्ट एक लीगल फिक्शन क्रिएट करेगा कि हाँ अगर डेथ से पहले क्रुएलिटी हुई है, soon before the death cruelty has been taking place, तो कोर्ट ये प्रिज्यूम करेगा, ये प्रिजम्पशन है सेक्शन 113 का बी में, इंडियन एविडेंस एक्ट में, कि कोर्ट ये प्रिज्यूम कर लेगा कि हाँ इन लोगों ने डेथ कॉज की है। इन लोगों ने, किन लोगों ने? बाय द हस्बैंड और by any relative of the husband. तो ये वाला आपका इंग्रेडिएंट फुलफिल हो रहा है। नेक्स्ट है डाउरी क्रुएलिटी किसने की है? डाउरी क्रुएलिटी यहाँ पे पता कैसे चलता है? जो क्वेश्चन है हमारा उसमें ये पता चलता है कि अगर उन लोगों ने पचास हजार जैसा शादी के टाइम पे एग्रीमेंट हुआ था वो फेल कर गए उनके पेरेंट्स देने से, तो उसने उस चीज की वजह से उसे पेरेंटल हाउस में जाने से मना कर दिया, उसको उसके मायके नहीं जाने दिया। और बाद में तो इससे क्या पता चलता है कि उसकी डाउरी डिमांड थी, तो डाउरी क्रुएलिटी भी है। ये वाला आपका जो है ये बाय द रिलेटिव, तो इसमें इतना क्लियरली क्वेश्चन में नहीं पता चल रहा, लेकिन by the husband dowry cruelty है, ये इंग्रेडिएंट भी आपका फुलफिल हो रहा है। नेक्स्ट है such cruelty soon before the death. एक बार आप क्वेश्चन फिर से देखो तो आप, आपको समझ आएगा कि यहाँ पर क्या है कि पहले ही जब शादी हो गई तो उसी टाइम से हस्बैंड ने उसको बोल दिया कि भाई ये जो फिफ्टी थाउजेंड नहीं हुआ है पे, जो शादी में एग्रीमेंट हुआ था तो वो नहीं पे किया है, और उसकी वजह से फिर जब इनका पहला बच्चा हुआ तो उनके पेरेंट्स ने, डब्लू के पेरेंट्स ने बीस हजार कैश दिया, पंद्रह हजार का कोई गिफ्ट दिया कि जिससे हस्बैंड को खुश कर सकें। हस्बैंड ने ये भी बोला, उनके पेरेंट्स को अब्यूज किया और ये भी बोला कि अगर आप फुलफिल फुलफिल नहीं कर सकते अपना प्रोमिसेस तो प्रोमिसेस करते क्यों। तो यहाँ से आपको डाउरी डिमांड तो पता चल रही है, और ये भी पता चल रहा है कि जो ये डब्लू है, डब्लू को अपेंडिक्स का वो पेन था और इसको डॉक्टर ने बोल दिया कि ऑपरेट करना है अर्जेंटली, पर एच ने उस, एच उसको हॉस्पिटल नहीं ले गया, तो इस वजह से उसकी डेथ हो गई। तो डाउरी क्रुएलिटी भी है सून बिफोर द डेथ, तो ये वाला इंग्रेडिएंट भी आपका फुलफिल हो रहा है। तो हमें कभी भी कोई भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो सारे जो भी सेक्शंस के इंग्रेडिएंट्स होते हैं उसको एक तरफ लिख करके फिर हमें चेक करना होता है कि क्या इंग्रेडिएंट्स फुलफिल हो रहे हैं, क्या इस सेक्शन में वो सारे जो ऑफेंस हुआ है वो जो एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स हैं उस सेक्शन को फुलफिल जो करते हैं वो सारे हैं या नहीं है, तभी ऑफेंस के लिए हम इसमें उसको लाइबल करेंगे। ये जो डब्ल्यू है, वो एच है, एच की लाइबिलिटी किसके सेक्शन में अराइज होती है? सबसे पहले तो हम एक बार ये आंसर पढ़ लेते हैं। The deceased wife was not allowed to meet her parents on the pretext that they failed to fulfill dowry demands. Dowry demand नहीं फुलफिल कर पाए। So there has been a continuous harassment of the deceased. Even after receiving gift and cash, husband harassed the deceased and her parents. क्यों? क्योंकि एच ने क्या कहा था डब्ल्यू के पेरेंट्स से कि अगर आप फुलफिल नहीं कर सकते तो फिर आप फुल प्रॉमिस करते क्यों हो, और अब्यूज भी किया था उसके पेरेंट्स को। And when she developed an appendix pain, the husband refused to take her to the hospital, as a result of which she died. It clearly proves, यहाँ पे लिखा है, it clearly proves that she has been subjected to cruelty and harassment soon before her death. तो ये सारे इंग्रेडिएंट इसमें प्रूव होते हैं। Thus there has to be a presumption as to dowry death. जो dowry death का प्रिजम्पशन है वो सेक्शन 113 B of Indian Evidence Act में है। तो कोर्ट शैल प्रिज्यूम, कोर्ट ये प्रिज्यूम कर लेगा, यहाँ शैल प्रिजम्पशन है कि dowry death हुई है बाय किसकी वजह से, बाय द हस्बैंड और by the relative of the husband. तो जो हस्बैंड का एक्ट, एक्ट्स हैं या ओमिशन है, मतलब एक्ट्स जो उसने हरास किया उसको, और जो ओमिशन, ओमिशन मतलब कि जो उसने को करना चाहिए था, जो उसकी लाइबिलिटी थी, ड्यूटी थी, वो जो नहीं किया उसने, उसको ले जाना चाहिए था डॉक्टर के पास, हॉस्पिटल ले जाना चाहिए था, तो उसने नहीं किया। Omission make him liable under section 304B for the dowry death and section 498A of IPC. आपको कोई भी अगर ये जो क्वेश्चन था ये इसलिए था कि जिससे आप समझ सके कि इसका एप्लीकेशन किस तरह से होता है। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको या आपके पास कोई और ऐसे क्वेश्चन हैं तो आप मुझसे इस डाउट पूछ सकते हैं, मैं आपको ये सारे जो भी डाउट्स आप पूछेंगे उसको सॉल्व करके बताऊँगी। Thank you for watching this video.